दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन से पांच गुण हैं जो स्त्री को अच्छी पत्नी बनने का दर्जा देती है। दोस्तों, कहा जाता है कि पत्नी अगर सौभाग्यशाली हो तो पति का जीवन खुद ब खुद सरल और खुशहाल हो जाता है। तो आज हम जानेंगे स्त्रियों से संबंधित वह पांच गुण जो स्त्रियों को अच्छी पत्नी बनने का दर्जा देती है। पहला गुण है दोस्तों, ऐसी स्त्री जो धर्म के मार्ग पर चलते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाने में विश्वास रखती है, अर्थात जो स्त्री ईश्वर में विश्वास रखती हो उसके घर में हमेशा बाहर रहती है और उसके पति के साथ साथ उस घर के अन्य सदस्यों का जीवन भी खुशहाल होता है। दूसरी गुण, ऐसी स्त्री जिसकी इच्छाएं सीमित हो, क्योंकि महिलाओं की इच्छाएं पूरी करने की चाहत में कई बार पति गलत काम कर बैठता है। ऐसे में उसके लिए काफ़ी समस्याएं खड़ी हो सकती है और उसका जीवन नरक बन जाएगा। लेकिन अगर स्त्री की इच्छा सीमित हो तो और संतोष रखने वाली हो तो उसके पति का घर और उसका पति सभी खुशहाल रहते हैं। तीसरा गुण, ऐसी स्त्री जिसमें धैर्य हो, अर्थात जो स्त्री अपने पति के साथ हर परिस्थितियों के साथ परिस्थितियों में साथ निभाए, उसके पति का जीवन हमेशा खुशहाल रहेगा, क्योंकि एक पत्नी के अंदर ऐसी शक्ति होती है कि वह अपने पति को हर बुरे काम से दूर रखती है। ऐसे में अगर आपकी पत्नी के पास धैर्य है तो आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। चौथा गुण, यदि आपकी पत्नी को गुस्सा नहीं आता है तो भी आपका जीवन खुशहाल रहेगा, क्योंकि हर पति ऐसी ही पत्नी चाहता है जो उसकी बातों को समझे, बेवजह गुस्सा ना करे, जिससे घर में विवाद पैदा ना हो और उसका जीवन खुशियों से भरा रहे। पांचवा गुण है, पत्नी की भाषा और बोली अगर मीठी हो तो पति का घर खुशियों से भरा रहेगा। लेकिन अगर आपकी पत्नी कड़वा बोलती है, उसकी बोली में मिठास नहीं है, तो वह आप अपने पति को हमेशा अलग अलग तरह के मुसीबतों में डाल देती है, जिससे उसके पति का घर और जीवन दोनों नरक बन जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा।